Hello my dear students, today we have Mr. Prashant, All India rank 188 in IIT-JAM Mathematics 2022 exam. बेटा आज हम थोड़ा इनकी preparation strategy के बारे में बात करेंगे, अ, कैसे इन्होंने तैयारी की, मार्क्स जो एक्सपेक्ट कर रहे थे अकॉर्डिंगली हुए या नहीं हुए, और आगे के लिए क्या-क्या प्लान्स हैं, जो जूनियर्स आएंगे इनके तैयारी करेंगे उनके लिए क्या बोलना चाह रहे हैं। एक्चुअल में the thing is ये, अ, यूपी से हैं, अयोध्या से, राम मनोहर लोहिया यूनिवर्सिटी से। तो बेटा ये और ज़्यादा थोड़ा अच्छा हो जाता है कि जिस भी, जिस भी परिवेश से आ रहे हैं, ये पिछले एक साल से हमसे जुड़े हुए हैं, सारा मैथमेटिक्स उन्होंने पढ़ा है, अलजेब्रा एनालिसिस वगैरह और लीनियर अलजेब्रा ग्रुप थ्योरी। तो बेटा ये थोड़ा जूनियर्स के लिए ये सेशन बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है, बहुत फ्रूटफुल होने वाला है। तो हम एक एक करके सभी पॉइंट्स पे बात करेंगे। सबसे पहले प्रशांत, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपके परिवार को शुभकामनाएं। थोड़ा अपना फीलिंग शेयर कीजिए बेटा।
First of all, I want to pay thanks to Mr. Vivekanand sir, because thank you so much sir. मैंने जब अपनी preparation स्टार्ट की थी तो मैंने विवेकानंद सर के लेक्चर देखे थे कुछ अनअकैडमी के, ऐसे मतलब डेमो क्लास टाइप में देखा था। तो एक दो क्लास देखा, फिर उसके बाद मैंने अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लिया। उसके बाद मैंने सर को फॉलो करना स्टार्ट किया था। फिर मैं फॉलो सर को कर रहा था, बाकी मैंने और भी देखे, बट फाइनली मैंने डन किया कि सर को ही फॉलो करूँगा मैं। और स्टार्टिंग से लेके अंत तक मैंने सर को ही फॉलो किया। मैं तैयारी के दौरान बताना चाहूँगा कि जैसे मेरे पास एक बुक थी रियल एनालिसिस की, एस के मापा। एस के मापा थी तो मैंने, मुझे पहले एस के मापा से डर लगता था। जैसे एस के मापा रियल एनालिसिस के लिए काफ़ी अच्छी बुक मानी जाती है। पहले उसको तो मैंने कभी खोलता था, देख के फिर बंद कर देता था उसे, उसको पढ़ने का मन ही नहीं करता था क्योंकि कंसेप्ट में कहीं ना कहीं कमी थी कुछ। उसके बाद सर की क्लासेस की दो तीन महीने, उसके बाद एस के मापा खोला तो एस के मापा समझ में आने लगी। फिर after three to four months S के मापा ऐसे समझ में आ रही थी कि फिर क्या बताऊं आप लोगों को। तो रियल एनालिसिस के लिए तो मैं क्या ही कहूँगा, मैं ऐसा कुछ नहीं कहता कि sir is the best, but आप एक दो क्लास सर की ज़रूर करें, उसके बाद आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। और रही बात और इंटीग्रल, जैसे इंटीग्रल वेक्टर कैलकुलस की, उसके लिए तो फिर मैं कुछ कहूँगा नहीं, आप सर की एक क्लास कर लो, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। मैं कुछ नहीं करने वाला इसके बारे में। आप एक दो क्लास करो, बाकी और जो एजुकेटर लगते हैं आपको, आप उनकी क्लासेस करो, आप खुद ही डिसाइड कर लेंगे आप लोग क्या है क्या नहीं है।
और फाइनली मैं अपकमिंग जूनियर्स को ये सजेस्ट करना चाहूँगा कि जैसे आप लोग preparation कर रहे हैं तो preparation ये IIT-JAM का preparation बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं है, बट बहुत ज़्यादा इजी भी नहीं है। तो आप preparation को यदि एक बैटल के रूप में माने तो मैं यही कहना चाहूँगा कि जो भी आप अपना टाइम देते हैं यहाँ पे छः से आठ महीने, छः से आठ महीने में तो आप अपना दो मंथ्स बचा के रखो कि मुझे उसमें क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने हैं, सिर्फ क्वेश्चन टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट करने हैं। बाकी सिक्स मंथ्स आप अपने कंसेप्ट बिल्ड करो। बाकी सर को फॉलो कर रहे हैं तो फिर सर जो दे रहे हैं कंटेंट आप उसको रिवाइज करते रहो बार बार। बाकी जो कुछ बुकें हैं, जैसे रियल के लिए मैं तो एस के मापा ही पढ़ा था, बाकी जीटी के लिए सर की बुक सफिशियंट है, आप देख लेना एक बार, सर की बुक सफिशियंट है। मैं ऐसा कोई नहीं सर ने मुझे पैसा खिलाया मैं तब बोल रहा हूँ। <laughs> आप लोग एक बार बुक दिखेगा आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। मैं सर का बहुत बड़ा फैन नहीं, मैं कुछ भी नहीं, बट आप एक बार पढ़ो उसके बाद पता चल जाएगा आपको क्या है। तो जीटी के लिए तो ये हो गया। बाकी इंटीग्रल वेक्टर के लिए मैंने ना तो कोई बुक फॉलो किया था, बस पीवाईक्यू क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे थे और सर के लेक्चर देख रहे थे। सर के लेक्चर करने के बाद पीवाईक्यू के क्वेश्चन मुझे नहीं लग रहा था कि मेरा कुछ फंस रहा था, दो चार क्वेश्चन एक्सेप्शनल क्वेश्चन छोड़ दिए जाएं तो। और लीनियर अलजेब्रा तो सफिशियंट सर, सर के लेक्चर से सफिशियंट है। लीनियर के लिए आपको कहीं माथा मारने की कोई आवश्यकता नहीं। लीनियर अलजेब्रा के लिए सर के लेक्चर सफिशियंट है। सर जितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवा रहे हैं आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करो पीवाईक्यू, बट सर के लेक्चर सफिशियंट है। सर के लेक्चर के अलावा और कोई कुछ लेने की आवश्यकता नहीं है।
हाँ, देखो बच्चे, इसमें मैं थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगा आप सभी के लिए, अपकमिंग स्टूडेंट्स के लिए। एक्चुअल में ये बच्चा जो कह रहा है कि मेरे लेक्चर सफिशिएंट है, वो क्यों है? देखो भाई, जैसे हीरे को तराशा जाता है, इसी तरह से एक लेक्चर को भी तराशने की कला है। मैं पूरी कोशिश करता हूँ पी वाई क्यू जो है वो खाली एक एग्जाम का नहीं, जैसे IIT-JAM मैथ्स में जो मैथ्स के क्वेश्चन होते हैं वो, IIT-JAM स्टैट्स में जो मैथ्स के क्वेश्चन होते हैं वो, फिर नेट के क्वेश्चन जो IIT-JAM लेवल के हैं, गेट के क्वेश्चन जो IIT-JAM लेवल के हैं, इनफैक्ट टी आई एफ आर में से भी वो एक्सट्रैक्ट करके कराना, एन बी एच एम से भी कराना। हाँ जी, ये ये ट्रेडिशन में मैं ही लेके आया हूँ। यूजुअली आपने क्या देखा होगा, अगर कोई किसी और से आपने पढ़ा है या किसी और इंस्टीट्यूट से पढ़ा है, वो पहले सिलेबस कराते हैं, फिर एंड में कुछ क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं एग्जाम वाले। लेकिन हमने पूरा मतलब तराशना कहते हैं जिसको, जिसको तराशना कहते हैं, लेक्चर के बीच में टाइमिंग के साथ जब ये कॉन्सेप्ट करा दिया, इस पर बेस्ड क्वेश्चन, हाँ उसमें टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, मतलब हमें सेलेक्ट करने में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पेपर उठा उठा के सेलेक्ट नहीं करना पड़ता है, तो करना ही पड़ेगा, कौन करता है इतनी मेहनत। तो ये वाली चीज़ ये कहना चाह रहा है बच्चा, इसलिए उसको लग रहा है कि ये सफिशिएंट है। और यही बात आप बाकी लोगों से भी सुन लेंगे, वो जो भी बोल रहा था दिल से बोल रहा था, सही चीज़ बोल रहा था। तो ये I think this was the right ठीक है बेटा।
Yes, yes, yes.
उसके बाद ये वेल खुश तो इन्होंने कर ही दिया। मैं इन्होंने बुक्स के बारे में बता दिया है बेटा, इन्होंने preparation के बारे में थोड़ा बहुत बताया है। अ, अभी इनसे दो चीज़ों पे बात की जाएगी। एक तो कोई भी नए बच्चे को, कोई भी नए बच्चे को कितना समय देना चाहिए preparation के लिए, plus आप मेरे से अभी इंटरव्यू से पहले इन्होंने आके बोला कि सर मेरे, अ, मतलब थोड़ा एग्जाम में मेरा थोड़ा सा मिस्टेक्स हो गई हैं, तो उस पर ज़रूर बात करेंगे।
Yes sir, yes sir, yes sir,
बे-, देखो बेटा, पॉजिटिव पॉइंट्स पे सभी बच्चे बात करते हैं, सब बात करते हैं, सारे जो भी इंटरव्यू हो रहा है जिसका उस पर पॉजिटिव पॉइंट्स पे सब बात की जाती है, लेकिन नेगेटिव पे थोड़ा बात कर लेंगे तो आपके लिए आ-, आने वाले बच्चों के लिए तो कम से कम प्लस पॉइंट रहेगा।
yes sir.
तो पहले, अ, थोड़ा सा preparation के लिए बताइए बच्चों को, उसके बाद फिर नेगेटिव पॉइंट्स के लिए।
ये सब मैं preparation के लिए यही बोलना चाहूँगा जूनियर्स को, जो भी अपकमिंग जूनियर्स हैं उनके लिए, कि आप जो भी अपना टाइम दे रहे हैं मैक्सिमम
कैप अपना पूरा वो नहीं आ रहा, फोटो नहीं आ रही है।
निकाल देंगे। मैं यही कहना चाहूँगा कि आप जो भी अपना समय दे रहे हैं सिक्स टू एट मंथ्स, वैसे एट मंथ्स सर सफिशिएंट टाइम है। यदि कोई बच्चा सही लेवल पे, मतलब उसकी बेसिक्स सही है, यूनिवर्सिटी सही है, तो फिर एट मंथ्स मुझे लगता है सफिशिएंट टाइम है। बट एट मंथ्स को आप यूटिलाइज किस तरह करते हैं वो चीज़ मैटर करती है। अब अभी मैंने बोला था कि IIT-JAM को यदि एक बैटल के रूप में लिया जाए तो आप सिक्स मंथ्स तो आप सर के साथ पूरा तरीके से लगाओ, फिर लास्ट के जो दो मंथ्स हैं वो सर के साथ सो तो रहना ही रहना है सर के साथ में, क्योंकि सर का साथ छोड़ा तो फिर दो महीने में पूरा बंटाधार हो जाएगा। <laughs> दो महीने सर के साथ तो रहने ही रहने हैं, बट दो साल मतलब दो महीने जो बच रहे हैं लास्ट के, वो समझो आपको बैटल करना है। सिक्स मंथ्स आप युद्ध की preparation करो। यदि या आप युद्ध मान रहे हो IIT-JAM को, तो आप छह महीने पूरे युद्ध की preparation करो, किस तरह युद्ध में मुझे बैटल करना है। यदि आप युद्ध मान रहे हो, समझ रहे हैं ना आप लोग मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ, युद्ध में एंट्री करने से पहले उसकी तैयारी होती है तरीके से। बड़े बड़े राजा थे पहले, हर एक राज्य को जीतते थे तो ऐसा नहीं, वो युद्ध के लिए पहले पूरी preparation करते थे किस तरह एंटर करना है और किस तरह किसको पराजित करना है। तो आप IIT-JAM को यदि एक युद्ध की तरह मान रहे हो तो आप छह महीने पहले तरीके से लग जाओ सर के साथ में। और कोई एजुकेटर है तो आप उसको फॉलो करके देख लो। मैं सर का नाम बार बार ले रहा हूँ, इसका मतलब नहीं कि ऐसा कुछ है सर ने मुझे कुछ किया। आप लोग देखना लेक्चर समझ में आ जाएगा। तो आप छह महीने तो सर के साथ लगो, फिर उसके बाद जब युद्ध की तैयारी अच्छे से हो जाए उसके बाद आप फील्ड में उतरो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के चक्कर में, क्योंकि फिर जब क्वेश्चन में उतरो तो वहाँ पे तैयारी नहीं होती, वो दो महीने में तैयारी नहीं, युद्ध में उतरने के बाद तैयारी की तो सीधा साफ। दो महीने सर के साथ, सर जो preparation करवा रहे हैं, जो भी क्वेश्चन करवा रहे हैं वो तो करना ही करना है, बाकी और जो मार्केट में बड़ी बड़ी कोचिंगें हैं उनके टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ आप टेस्ट दोगे, आप अपना रैंक पाओगे, आपको पता चल जाएगा क्या क्वालिटी है सर में। जब आप उनके क्वेश्चन देखोगे, अटेम्प्ट करोगे, फिर आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा सर ने आपको क्या दिया और उनके क्वेश्चन आप कितने सेकंड में सॉल्व करते हो।
मैंने टेस्ट सीरीज दो तीन कोचिंगों की ज्वाइन कर रखी थी, बड़ी बड़ी कोचिंगें जो हैं, उनमें हमारी रैंक लगती थी लगभग, मतलब मैं भी अंडर ट्वेंटी ही रहती थी, कभी मतलब सिंगल डिजिट भी रहती थी, कुछ मिस्टेक्स हो गए दो तीन क्वेश्चन तो अंडर ट्वेंटी जा, चली जाती थी। मगर क्या है कि मैंने देखा कि जो भी है सर ने जो भी कंसेप्ट दिया था, कंसेप्ट लगा के क्वेश्चन को सॉल्व करने में क्या टाइम लग रहा था वो मैं क्या ही एक्सप्लेन करूं, आप लोग ज्वाइन करना खुद ही पता चल जाएगा। और फाइनली मैं ये
बोलो बोलो।
मैं बोलना ये चाहूँगा कि मैंने IIT-JAM का एग्ज़ाम दिया, उसमें मैं बहुत अच्छा परफॉर्म तो नहीं कर पाया क्योंकि
यस यस, मैं इसी पे बात कर रहा था। ये नेगेटिव पॉइंट बेटा जरा ध्यान से सुनिएगा। मेरी नजर में इनका रैंक और अच्छा आना चाहिए था। ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा है, बट बच्चा खुद भी कुछ बताएगा आपको, जरा ध्यान से सुनिए। हम्म।
मैंने सर एग्ज़ाम एग्जामिनेशन हॉल में क्वेश्चन जब करने शुरू किए तो उसमें मैं क्वेश्चन किया, पहले पेपर तो देखा, पेपर लेंदी था काफ़ी, फिर मैं सोचा अटेम्प्ट करता हूँ, अटेम्प्ट करने स्टार्ट किए तो अटेम्प्ट किए, फिर उसमें मैंने थोड़ी मिस्टेक ये कर दी कि मार्क एंड रिव्यू कोई क्वेश्चन पे लगाता चला गया, मार्क एंड रिव्यू कोई क्वेश्चन पे लगाता चला गया। फिर वो लास्ट में जब मार्क एंड रिव्यू देखा मैंने तो मेरे कई क्वेश्चन पे लग चुके थे, और वो मार्क एंड रिव्यू शायद फिर मैं वहाँ पे चेंज करने लगा ऑप्शन सर, वहाँ पे ऑप्शन मतलब मार्क एंड रिव्यू.
मतलब एक तरह से टाइम भी लगा उसमें और फिर दोबारा से इनको एग्जामिन भी करना पड़ गया। और अब समझ रहे हैं, फिर जब टाइम कम होता है तो आपका वो चीज बढ़ जाती है, धड़कन भी बढ़ती है और थोड़ा प्रेशर भी बढ़ जाता है। यही बात है ना? ठीक
Yes yes sir, yes sir. तो वहाँ पे मैंने मतलब ऑप्शन चेंज करने लगे, फिर उसमें से क्या हुआ कि फाइनली सब कुछ सबमिट जब किया मैंने, मैं जब रिजल्ट देखा फिर अपने उसके बाद उसमें मेरे सेवनटीन मार्क्स नेगेटिव हो गए गाइस।
बेटा यहाँ point to notice, point to notice, देखिए मैं भी मतलब इस बात को कंफर्म करता हूँ, वेरीफाई करता हूँ कि नेगेटिव के चक्कर में मतलब जो उन्होंने गलतियां कर दी हैं उसमें इनके पंद्रह से सत्रह मार्क्स इनके कम हो गए, नहीं तो इनका रैंक भी टॉप टेन में ही होता।
एक सेकंड।
फिर भी ये बहुत अच्छा रैंक है, स्टिल स्टिल स्टिल। तो ये मिस्टेक जो उन्होंने बताई है ज़रा केयरफुली सुन लीजिए और आगे से आप लोगों को चाहिए कि इस तरह की चीज़ एग्जाम में ना करें।
और मैं बोलना ये भी चाहूँगा कि जैसे बच्चे सेक्शन बी के लिए परेशान रहते हैं सर, सेक्शन बी ने मेरे करीब थर्टी टू फोर्टी मिनट ले लिए सर, बट उसमें से मेरे सिर्फ दो क्वेश्चन आ रहे थे मुझे, और मेरे दो क्वेश्चन ही सही गए, बाकी एट क्वेश्चन पे मैंने थर्टी टू फोर्टी मिनट अपना वेस्ट किया, उसमें से एक भी क्वेश्चन नहीं सही गया मेरा। एट के एट क्वेश्चन गलत है मेरे सेक्शन बी में, सिर्फ दो क्वेश्चन जो मुझे सही सही आ रहे थे बस वही मेरे सही हैं। तो आप लोग सेक्शन बी के लिए बहुत ज़्यादा परेशान ना रहें। सेक्शन बी में आपके चार क्वेश्चन बनने हैं तो आप चार क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करो, पांच क्वेश्चन बनने हैं पांच क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करो, दो क्वेश्चन बनने हैं दो ही अटेम्प्ट करो, बट सेक्शन बी पे टाइम मत दो। सेक्शन बी आप सबसे लास्ट में अटेम्प्ट करो, उसमें थर्टी मिनट भी मिल रहे हैं तो फिर बहुत है, चार क्वेश्चन पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के लिए बहुत है। मैं बता रहा हूँ मेरा आठ क्वेश्चन गलत हो गया, मेरे थर्टी टू फोर्टी मार्क्स गए सेक्शन बी पे, और मुझे तो उम्मीद भी नहीं थी कि मेरी रैंक ऐसी आएगी।
मैं
कोई बात कोई बात कोई बात कोई बात नहीं। देखिए जो भी बच्चे ने बताया दिल से बताया। I hope आप सबके लिए बहुत फ़ायदा आगे आने वाले स्टूडेंट्स को देगा। अ, अब इन्होंने preparation के लिए इतना बोल दिया, बुक्स वगैरह के लिए भी बोल दिया, हमारे लेक्चर्स के बारे में बोल दिया। ए- इनका कहने का ये मतलब था कि हमारी जो क्लासेस होती हैं वो इस तरह से मतलब डिज़ाइन की गई हैं कि बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा सफिशिएंट रहेंगी। तो बेटा आप सबके लिए यही संदेश है कि आने वाले टाइम में प्लीज़ ये एक बार पढ़ के ये ना सोचे कि हो गया या हमेशा के लिए हो गया। एक साल में एक ही चीज़ कई बार कराई जाती है। Am I right?
Yes sir.
ज़रा इसके लिए भी सुनिए क्या कह रहा है बच्चा।
जैसा कि सर की ड्राइव थी अभी रियल एनालिसिस में मैं बात करूँ सीक्वेंस एंड सीरीज की, तो सर ने पूरे पूरे पाँच ड्राइव दे रखे हैं सीक्वेंस एंड सीरीज पे,
फाइव टाइम्स अलग अलग फाइव।
और अलग अलग आपको लेवल मिलेगा। ऐसा नहीं कि फर्स्ट टाइम आपने जो किया फिर सेकंड टाइम में वही आप बोर फील करोगे क्लास में, थर्ड टाइम कराएँगे सर तो आप और ज़्यादा बोर फील करोगे। थर्ड टाइम में जब थर्ड टाइम आप करोगे तो आपको लगेगा कि अब फोर्थ टाइम भी आना ही आना चाहिए। क्लासेज ऐसी डिजाइन होती हैं सर की कि आप थर्ड ड्राइव जब करोगे तो आपको लगेगा अब फोर्थ भी आना चाहिए, क्योंकि लेवल अपग्रेड होता हुआ महसूस होता है। ऐसा नहीं कि वो सेम सेम करा रहे हैं सर, आपको खुद ब खुद रियलाइज हो जाएगी ये चीज़ कि आपको लगेगा चार नहीं पांचवीं ड्राइव भी आनी चाहिए। और सर ने सीक्वेंस एंड सीरीज पे तो पूरी पूरे पाँच ड्राइव दिए, बाकी और भी one variable, several variable, several variable का तो मैं क्या ही बताऊँ। सेवरल वेरिएबल को लेके जिस तरह मार्केट में अफवाह चल रही है, आप लोग दो तीन क्लास सर की कर लो सेवरल वेरिएबल को लेके मैं स्पेशली बोलना चाहूँगा। सेवरल वेरिएबल हुआ, वन वेरिएबल हुआ, सीक्वेंस एंड सीरीज हुआ, लीनियर अलजेब्रा हुआ, इवन if जितना भी टॉपिक है IIT-JAM Mathematics के लिए, आप सर के एक एक लेक्चर डेमो क्लास के रूप में जरूर करें गाइस। आने वाले अपकमिंग जूनियर्स को मैं सजेस्ट करता हूँ आप सर को फॉलो करो या ना, बट सर के डेमो क्लास आप जरूर करें। दो तीन डेमो क्लास करके फिर उसके बाद आपको जो एजुकेटर फॉलो करना है आप उनको फॉलो करो। मैं ये नहीं कह रहा सर को फॉलो करो, बट आप सर के डेमो क्लास जरूर करें। तीन से चार डेमो क्लास आप करके तभी जाएँ सर के पास से।
चलिए बच्चे ने बहुत बढ़िया बोला, बहुत अच्छी चीज़ें बताई। बेटा आने वाले जूनियर्स को इनके इन, इनका जो ओके एक एक और चीज़ बच्चा ऐड करना चाह रहा है।
और हाँ, मैं बोलना चाहूँगा जैसे कुछ स्टूडेंट्स होते हैं कि सर ने कुछ बोल दिया गलत तो उसको दिल पे ले लेते हैं, ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए यार। सर भी हैं, अब सर को सारे स्टूडेंट की तो पहचान है नहीं। मुझे पता है सर ने एक बार मुझे बोल दिया था <laughs> ऐसे ही, मतलब मजाक मजाक में ऐसे बोल दिया था कि अभी ये बच्चा आया, अभी नया नया आया है, तो पहले मुझे लग रहा था सही है बट कुछ है नहीं, तो ऐसा कुछ नहीं। अब मैं दिल पे ले लेता सर को, मैं समझ रहा हूँ कि हाँ सर, अब सर मुझे तरीके से नहीं जान रहे हैं, शायद मैंने कुछ गलत कर दिया होगा कमेंट में, तो ऐसा कुछ सर को मतलब देखो सर जो बोलेंगे वो आपको फायदा करने वाला है, पहली बात। और दूसरी बात, सर की कोई भी बात आप अपने ऊपर दिल पे ना लें, क्योंकि कोई बात सर बात लेके और सर को छोड़ देना, उसमें आपका बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है।
आपको, आप बात दिल पे ले रहे हो और सर को छोड़ रहे हो तो उसमें आपका बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है। मैं सर की बात सुनता था फिर मजाक में छोड़ देता था कि चलिए हो सकता है मैंने कुछ गलती कर दी हो। बाकी सर जो बोलेंगे आपको आपके अच्छे के लिए बोलेंगे। आपका <laughs> बहुत बहुत थैंक यू करना चाहूँगा सर।
तो बेटा इसी के साथ हम सेशन एंड करते हैं और इनको आने वाले भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं जैसे कि हर बार मैंने बोला है, इनका रिज़ल्ट अच्छा है, इन्होंने अपने परिवार वालों को खुश किया, अपने मित्रों को, फ्रेंड्स को खुश किया है और खुद तो हैं ही खुश। बाकी वो नेगेटिव पॉइंट जो इनके नेगेटिव मार्क्स हुए हैं, प्लीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। ये बच्चा भी उससे थोड़ा सा परेशान हो रहा है, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा इनका रिज़ल्ट अच्छा है। और ये इंटरव्यू ख़ास तौर पे ये यही चीज़ पॉइंट आउट करने के लिए रखा गया था। और बेटा सेशन में इन्होंने अपने दिल की सारी बातें कही हैं, वो तो पता लग ही रहा होगा। जब भाई तैयारी करोगे आप जिनके साथ, तो वो तो आपके अंदर संस्कार की तरह बैठ ही जाएगा। तो वही सारी चीज़ें बोली हैं। अच्छा, he he wants to add one more thing, एक चीज़ और बताना चाह रहे हैं।
यस सर। और मैं स्टूडेंट आप लोगों को ये बोलना चाहूँगा कि जैसे कोई भी मार्केट में बहुत सारे एजुकेटर हैं, आप किसी एजुकेटर से बात कर लो दो तीन बार, वो आपसे बात कर ले, तो आप मतलब इमोशन में ना जाओ कि कोई टीचर आपसे बात कर रहा है तो फिर आप उसी की उसी को फॉलो करने लगो, उसी की क्लास करने लगो। आप मैच्योर हो चुके हो, थोड़ी मैच्योरिटी दिखाओ यार। आप चीज़ें पहचान करो, चीज़ों की पहचान करो कि मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं। अब आप तो वही ट्वेल्थ वाले काम कर रहे हो, टीचर एक बच्चे का नाम ले लिया फिर आप उसी को फॉलो करने लग गए, उसी ये सब इमोशन में मत डूबो, जो सही चीज़ है आप उसको देखो। समझ में आ रही है मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ? जो ऐसे बहुत सारे हैं जो बात कर लेते हैं, आप उस वे में मत जाओ, किसी के साथ इमोशनली कनेक्ट मत हो, जो सही चीज़ है आप उसे ज्वाइन करो। बाकी आप समझ चुके होंगे मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा निरख परख के, बहुत ज़्यादा केयरफुल होके अपने गोल की तरफ बढ़ना है आपको आगे, ये कहना चाह रहे हैं। बहुत सही तरीके से सिलेक्शन कीजिए, ऐसे ना कीजिए कि अ, मान लीजिए कुछ पढ़ना शुरू किया, एक दो तीन महीने बाद पता लगा अरे तो किसी काम का ही नहीं है, या ये उस लेवल का नहीं है कि हमारा एग्ज़ाम निकाल दें, पता लगा कि अभी तक तो कॉलेज की पढ़ाई चल रही थी। बस ये चीज़ है इनका मोटो, ये कहने का। यही है बेटा, ये बात है। अच्छा, और कुछ कहना चाह रहे हो?
यस सर। नहीं, मैं कहना ये चाह रहा था सर कि जैसे क्या होता है ना कि बच्चे नए नए आते हैं प्लेटफॉर्म पे, तो एक दो बार वो टीचर से बात करते हैं, तो मैंने ऐसे बहुत सारे देखे हैं कि जो वो बात करके बच्चों को अट्रैक्ट कर लेते हैं अपनी तरफ। तो मैं ये चीज़ पॉइंट आउट करना चाह रहा हूँ कि
भाई पहला टीचर होगा ऐसा कि मेरे से बात करेंगे भागो यहाँ से।
ये ये चीज़ मैं कहना चाह रहा हूँ सर कि अब आप बच्चों को अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं कर रहे हैं अपनी बातों से, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग भग जाओ, आप लोग क्वालिटी पहचानो, क्योंकि जिसमें काबिलियत होगी वो आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं करेगा फर्जी में। और सर को क्या ही बताएं हम, सर के बारे में क्या ही बोले।
भाई बहुत कुछ बोल दिया मैंने ना बोल के भी, कितना सारा सब कुछ तो मेरे बारे में ही बोला है यार। चलिए कोई बात नहीं, आगे आने वाले भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you Prashant, thank you, thank you, खुश रहो।
Thank you sir.
चलो।